हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये लेक्चर हमारा medieval history की जो बुक है satish chandra, उसका हमारा लेक्चर है। और satish chandra जो बुक है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है सिविल सर्विस के एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से। अगर हम medieval history को कवर करने के पर्सपेक्टिव से देखें तो काफ़ी इम्पोर्टेंट किताब है, इसको हमें रीड करनी चाहिए। अभी तक हमने जो satish chandra किताब है उसके अंदर कुछ चैप्टर्स को कवर किया है, जिसके अंदर हमने कुछ जो डायनेस्टी थी, जो जिन डायनेस्टीज़ का बेसिकली जो कन्नौज के लिए जिस तरीके से उनका संघर्ष होता है, त्रिकोणीय संघर्ष जिसको बोलते हैं, त्रिपार्टाइट अलायंस जिसको बोला जाता है, तो हमने राष्ट्रकूट डायनेस्टी, इसके अलावा पाल डायनेस्टी जो बंगाल से बिलोंग किया करती थी, और जो गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी है जो वेस्टर्न इंडिया से बिलोंग किया करती थी, तो उन सब के बारे में हमने देखा था। उसके बाद में हमने चोल डायनेस्टी के बारे में देखा कि किस तरीके से जो चोल डायनेस्टी है वो पावर के अंदर में आती है और किस तरीके से वहाँ पे जो टेम्पल का कंस्ट्रक्शन किया जाता है चोल डायनेस्टी के द्वारा, जिसके अंदर अगर हम बात करें गंगईकोंडा चोलापुरम है, राजेंद्र चोल और राजा राजा चोल के द्वारा किस तरीके से वहाँ पे अपने आसपास के जो एरियाज हैं उनको टेक ओवर करते हैं। इसके साथ साथ उनका जो नेवल एक्सपीडिशन है जो साउथ ईस्ट एशिया में और श्रीलंका के अंदर देखने को मिलता है, तो उन सब के बारे में हमने कवर किया। उसके बाद में स्टूडेंट्स हमने देखा था कि जो नाइन्थ सेंचुरी है, जो नाइन्थ सेंचुरी से लेकर और जो ये हमारी जो ट्वेल्थ सेंचुरी है, ट्वेल्थ एंड थर्टीन सेंचुरी के आसपास का जो समय है, इस नाइन्थ से जो ट्वेल्थ सेंचुरी के समय में किस तरीके से सोशल लाइफ के अंदर चेंज आता है, जिसके अंदर हमने economic life के बारे में देखा कि कैसे जो जब अगर हम बात करें कोई सेंट्रलाइज्ड डायनेस्टी है, कोई बड़ी डायनेस्टी है, उसका डिक्लाइन होता है, जो feudalism है वो इंक्रीज होगा। feudalism किस तरीके से इंक्रीज होगा स्टूडेंट्स, जब भी कोई सेंटर के अंदर कोई पावरफुल डायनेस्टी या पावरफुल जो किंग है वो कमज़ोर गिरता है, तो उसके जो सामंत होंगे, उसके जो यहाँ पे गवर्नर्स हुआ करेंगे, जो अलग-अलग राज्य को उस समय में जो टेक ओवर करेंगे, उसका वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन को देखेंगे, वो ही यहाँ पे अपने आप को आज़ाद डिक्लेयर कर देंगे या अपने आप को इस तरीके से उनको जो मोर पावर है वो ग्रांट कर दी जाएगी। तो इस तरीके से हमने वहाँ पे जो कंडीशंस है उसके बारे में देखा। हमने देखा कि कैसे वहाँ पे जो feudalism का इंक्रीज होने की वजह से वहाँ पे जो इंडिया का जो ट्रेड जो पहले काफ़ी सही था वो वहाँ पे डिक्लाइन होता है और ट्रेड यहाँ पे शिफ्ट होता है, क्योंकि रोमन एम्पायर भी डिक्लाइन हो गया था स्टूडेंट्स इस समय तक। तो यहाँ इंडिया का जो ट्रेड है वो वेस्टर्न एशिया जो के जो कंट्रीज हैं, जिसके अंदर मिडिल ईस्ट के जो कंट्रीज हैं उनके साथ में इंक्रीज होता है, और यहाँ पे इंडिया का ट्रेड चाइना के साथ में सिल्क की वजह से इंक्रीज होता है। ये सब हमको यहाँ देखने को मिलता है।
इसके बाद में हमने यहाँ पे जो रिलीजियस लाइफ है उसके बारे में देखा कि कैसे जो जैनिज्म और बुद्धिज्म जो सिक्स सेंचुरी से स्टार्ट होते हैं, इस समय उनका क्या रोल होता है, उन सब के बारे में देखा। फिर हमने लेटर फेज के अंदर में देखा कि कैसे जो भासवना के द्वारा जो लिंगायत कम्युनिटी है उसको वहाँ पे स्प्रेड किया गया है, उसके बारे में हमने देखा। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस चैप्टर के अंदर रीड करेंगे कि सोशल लाइफ के बारे में, कि जो सोशल लाइफ है, feudalism का किस तरीके से इंक्रीज हुआ, वहाँ पे लोगों की कंडीशन कैसी थी, क्या लोग पुअर थे, लोगों के ऊपर किस तरीके के टैक्स लगे थे इस, इस टाइम पीरियड के समय में, क्योंकि उस समय के हम देखेंगे इस टाइम पीरियड में सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको कोई भी बड़ी डायनेस्टी नहीं देखने को मिलेगी। जो मेनली डायनेस्टी रूल करेंगी कुछ नियर बाई एरियाज के अंदर रूल करेंगी, जैसे चोल डायनेस्टी है वो आपको सिर्फ सदर्न इंडिया के अंदर उनका रूल देखने को मिलेगा। नदर्न इंडिया के अंदर जो रूल है उस समय में को, कोई बड़ी डायनेस्टी है, कोई पावरफुल डायनेस्टी है, उसका रूल नहीं होगा। इस वजह से यहाँ पे जो feudalism है वो इंक्रीज होगा। तो उसकी वजह से जो सोशल लाइफ के ऊपर क्या इफेक्ट है, कंडीशन वुमेन की जो कंडीशन थी वो किस तरीके की थी, तो उन सब के बारे में आज हम इस चैप्टर के अंदर देखने वाले हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें feudalism की, तो feudalism के बारे में हमने देखा कि कैसे जब यहाँ पे जो सेंट्रल डायनेस्टी है, जो सेंट्रल पावरफुल जो किंगडम है वो कमज़ोर होता है। जब भी कमज़ोर होगा तो उसके जो गवर्नर हैं, उसके जो सामंत लोग हैं, वो अपने आप को यहाँ इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देंगे। तो Society के अंदर इम्पोर्टेंट जो चेंजेज हैं वो टेक प्लेस करते हैं इस समय में। इस समय में हमको देखने को मिलता है कि यहाँ पे वो ऐसे लोग जो सामंत हुआ करते थे, जो जिनको बेचकर रोता बोला जाता था, रनक बोला जाता था, ऐसे लोगों का यहाँ पे जो पावर है उसके अंदर में इंक्रीज होता है, उनकी यहाँ पे पावर इंक्रीज होती है। अगर हम बात करें इनका ओरिजिनल कि इस तरीके के ये जो लोग हैं जिनकी जो पावर है वो इंक्रीज हो रही है इस समय में, ये लोग कौन हुआ करते थे, तो बेसिकली ये गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हुआ करते थे, मैक्सिमम गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हुआ करते थे। कहीं कहीं पे इनका ऐसा था कि ये जो राजा है, राजा जब कमज़ोर होता है तो अपने जो उनके जो राज्य होते हैं, उनके जो यहाँ पे स्टेट्स होते हैं, उनको ये पावर दे देता है कि आप वहाँ पे आर्मी को मेंटेन कीजिए। आर्मी को आप मेंटेन करोगे तो इसकी वजह से उनको वहाँ पे उनका जो फ्यूडल लोड होगा उस कम्युनिटी का, उस कास्ट का या उन विलेजों का, तो उस लो, उस आदमी को, उस चीफ को वहाँ पे पावर दे दी जाएगी कि आप वहाँ पे टैक्स हैं वो कलेक्ट कर सकते हो, गांव का आप टैक्स कलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि ओरिजिनली ये इनका कहना डिफ़िकल्ट है, काफ़ी डिफरेंट कम्युनिटी से हुआ करते थे, कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल होते थे, कुछ कोई यहाँ पे क्लैन या कम्युनिटी के चीफ हुआ करते थे, ट्राइबल हेड हुआ करते थे। तो ऐसे लोगों को यहाँ पे पावर दी जाती है, इसको feudalism कहा जाता है।
यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा कि इनको बेसिकली जो इनका टैक्स कलेक्शन की जो पावर है वो यहाँ पे इंक्रीज होती है। यहाँ पे इनको गांव हैं वो ग्रांट कर दिए जाते हैं और हमको देखने को मिलता है स्टूडेंट्स कि इन गांवों के अंदर जो गांव इनको रेवेन्यू के कलेक्शन के लिए इनको ग्रांट किए जाते हैं, इनके बेसिकली आर्मी के मेंटेनेंस के लिए या अगर इनको और भी कोई यहाँ पे पावर दी गई है उसके मेंटेनेंस के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो गांव इनको रेवेन्यू कलेक्शन के थ्रू दिए जाते थे, उन गांवों के अंदर यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि इनको जो पावर है वो कम्प्लीटली पावर होगी, एब्सोल्यूट ये पावर होती है। कभी-कभी तो ऐसा भी होगा कि जो सेंट्रल अथॉरिटी है, जो राजा है, उसके द्वारा जो कुछ ऑर्डर्स पास किए गए हैं उनको ये डिनाइड कर देंगे, उनके ऑर्डर्स को यहाँ पे डिसोबे किया जाएगा, नहीं माना जाएगा इन लोगों के द्वारा। इसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे देखने को मिल जाता है ये जो गांव जो इनको अलॉट किए जाते हैं ये थ्रू आउट द इनके एडमिनिस्ट्रेशन में इन्हीं के अंडर में होते हैं। कुछ ऐसे मौके आते हैं, काफ़ी कम ऐसे मौके होते हैं जिसके अंदर अगर हम बात करें कि इन लोगों के द्वारा रिबेलियन कर दिया गया, सेंट्रल अथॉरिटी के अगेंस्ट में कम्प्लीटली रिबेलियन हुआ और उस समय में ये सेंट्रल अथॉरिटी से डिफीट हो जाते हैं, तो उस समय में इनसे जो पावर होती है, जो जागीर की पावर जिसे बोला जाता है, वो जागीर की पावर इनसे रिमूव कर ली जाती है। एक्चुअल पोजीशन अगर हम बात करें इन चीफ्स की, यहाँ पे वेरी करती है। कुछ ऐसे चीफ हुआ करते थे, कुछ ऐसे फ्यूडल लॉर्ड्स हुआ करते थे जिनके पास में सिर्फ एक गांव हुआ करता था। कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास में जो नंबर ऑफ विलेजेस हैं वो उनके पावर के अंदर में आया करते थे। तो इस तरीके से जो इनके एक्चुअल पावर है वो यहाँ पे वेरी करती है। वेरी यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लोगों के पास में डिफरेंट तरीके की यहाँ पे पावर हुआ करती थी। इसके बारे में हमको यहाँ जानकारी मिलती है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स जो रिवेन्यू असाइनमेंट है, रिवेन्यू असाइनमेंट को यहाँ पे जो बेसिकली भोग के रूप में जाना जाता था, यहाँ पे इनको जो टैक्स कलेक्शन है, जो रिवेन्यू के कलेक्शन है, उसकी यहाँ पे पावर दी गई है। जो रूलर के द्वारा ये पावर इनको ग्रांट की गई है कि रूलर के द्वारा ये यहाँ पे बेसिकली रिवेन्यू कलेक्ट कलेक्शन कर सकते हैं। बट स्टूडेंट्स यहाँ feudalism में हमको देखने को मिलेगा कि ये जो लोग हैं जिनको गाँव का रेवेन्यू कलेक्शन की पावर दी गई है, जो यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो राजा है उसके इक्वल इनको पावर दे दी गई आर्मी मेंटेनेंस या किसी और रीजन की वजह से, उनके बारे में हमको देखने को मिलता है कि कैसे वो शुरुआत तो एक पर्सन के थ्रू होती है, बट वो वहाँ पे जो पावर है, जो यहाँ पे feudalism की पावर है, वो हेरिडिटरी के रूप में यहाँ एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन के अंदर में वो ट्रांसफ़र होती है, दूसरा जनरेशन वहाँ पे उसको टेक ओवर करेगा। जैसे हमको देखने को मिलता है कि बंगाल के अंदर में जो महामंत्री की पोस्ट थी, वो महामंत्री की पोस्ट यहाँ पे हमको देखने को मिलती है कि चार जनरेशन के द्वारा उसी पोस्ट को टेक ओवर किया जाता है एक ही फैमिली के लोगों के द्वारा। तो ये यहाँ पे जो बेसिकली हम बात करें कि जो परिवारवाद होता है वो हमको यहाँ देखने को मिलता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम बात करें कि इन लोगों की यहाँ फ्यू फैमिलीज की यहाँ पे मोनोपोली हुआ करती थी।
हेरिडिटरी चीफ यहाँ पे बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं जिनको अज्यूम किया करते थे, जो गवर्नमेंट के फंक्शंस होते थे। सिर्फ रिवेन्यू कलेक्शन से रिलेटेड ही इनका काम नहीं था, गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेशन की जो पावर है वो भी हमको यहाँ देखने को मिलेगी इन फ्यूडल लॉर्ड्स के द्वारा। स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर हम बात करें feudalism का जो इफ़ेक्ट हुआ, feudalism का जो ग्रोथ होता है उसका हमारी Society के ऊपर क्या इफ़ेक्ट होता है, अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पे जो रूलर की पोजीशन होती है, जो किंग की यहाँ पे जो सेंट्रल अथॉरिटी की जो पोजीशन है उसको ये वीक करता है जैसे जैसे ही feudalism का ग्रोथ हुआ। इसके अलावा बताता है कि जो फ्यूडल लॉर्ड है, जो यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड्स हैं उनके ऊपर में डिपेंडेंट हो जाता है कि रूलर यहाँ पे जो किंग है, सेंट्रल अथॉरिटी इनके ऊपर में डिपेंडेंट होती है। एक तो आप रिवेन्यू की वजह से इनके ऊपर डिपेंड होते हो, सेकंड आपको देखने को मिलता है कि सेंट्रल अथॉरिटी जब यहाँ पे डिक्लाइन होगी तो यहाँ पे जो आर्मी का एडमिनिस्ट्रेशन का जो एरिया है जो इनको दे दिया जाता है, तो आप देखिए कि इस एरिया से जो बिलोंग करेगा या कोई दूसरे स्टेट से जो बिलोंग करेगा, इनको जो आर्मी मेंटेनेंस की जो पावर दे दी जाती है, इस वजह से जो सेंट्रल अथॉरिटी है वो हमेशा इनके ऊपर डिपेंडेंट हो जाएगी। और डिपेंडेंट होने के साथ साथ ही कभी-कभी तो ऐसा भी होगा इन फ्यूडल लॉर्ड्स के द्वारा सेंट्रल अथॉरिटी के अगेंस्ट में रिबेलियन कर दी जाएगी और उसको वहाँ पे ओवरथ्रो कर दिया जाएगा। तो ये भी हमको काफ़ी बार देखने को मिलेगा medieval history के समय में। आप देखें कि ये, ये बेसिकली लेटर फेज के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा कि कैसे जो कमांडर इन चीफ हैं उनके द्वारा वहाँ पे जो कमज़ोर राजा होता है उसकी हत्या कर दी जाती है। जैसे आप देखिए जो शुंग डायनेस्टी है, शुंग डायनेस्टी जब पावर में आती है तो बृहद्रथ नाम का जो मौर्यन एम्पायर था, मौर्यन एम्पायर का जो राजा हुआ करता है उसकी, उसका जो बेसिकली जो सेनापति होते हैं commander in chief Pushyamitra Shunga, Pushyamitra Shunga के द्वारा उनकी हत्या कर दी जाती है और उसके बाद में वो पावर के अंदर में आते हैं। तो ये सब हमको देखने को मिलेगा। सबसे पहले रूलर की जो पोजीशन है वो वीक होती है, रूलर यहाँ पे डिपेंडेंट बनेगा। फ्यूडल जो चीफ्स हैं वो अपनी मिलिट्री फोर्सेज को भी मेंटेन करेंगे, रिवेन्यू कलेक्शन तो करेंगे ही, इसके साथ साथ अपनी मिलिट्री फोर्सेज हैं उनको भी यहाँ पे मेंटेन करनी होगी, वो भी इनको बनाई जाएगी इनके द्वारा। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि जो स्मॉल स्टेट है, जो ऐसा कोई छोटा स्टेट है जिसके अंदर आप देखिए कि ऐसे जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं वो चार या पाँच हैं या दस हैं, तो वहाँ पे हमको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो ट्रेड है, ओवरऑल ट्रेड है उस स्टेट का डिक्लाइन होगा। इसकी वजह से जो ट्रेड के अंदर डिक्लाइन हमको देखने को मिलता है इस फेज में, यहाँ पे जो इकोनॉमी है वो कम्प्लीटली यहाँ डिपेंड होगी, इकोनॉमी यहाँ डिपेंड होगी विलेज लाइफ के ऊपर में। विलेज को यहाँ पे सेल्फ सफिशिएंट या सेल्फ डिपेंडेंट बनाने की कोशिश की जाती है। The domination of feudal lords also weaken the village की जो सेल्फ गवर्नमेंट है उसको भी वीकन करेगा, जो विलेज की जो इकोनॉमी है उसको भी यहाँ पे वीकन, वीक होएगी इन फ्यूडल लॉर्ड्स की वजह से। बट अगर हम बात करें कि ऐसे समय में जब यहाँ पे दो जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं या स्टेट के अंदर जो इंटरनल क्राइसिस कुछ ऐसा क्रिएट होता है, तो उस समय में ये जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं वो पीएजेंट या अगर हम बात करें जो ट्रेडर लोग हैं उनको ये सेफ्टी और सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कराते हैं। इस वजह से कभी-कभी यहाँ पे ऑर्डर को मेंटेनेंस करने के लिए भी इनका होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो स्टूडेंट्स ये हमने बेसिकली feudalism के बारे में देखा कि कैसे उनको भोग है, जो भाग है, जो रिवेन्यू कलेक्शन का जो पावर है वो उनको होती है, किस तरीके से वो रूलर को यहाँ डिक्लाइन करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि वो जो वहाँ पे जो लोग रहा करते थे उनकी कंडीशन कैसी हुआ करती थी उस समय में, जो 800 से 1200 का जो समय था उसमें जो आदमियों की जो कंडीशन है, जो Society की जो कंडीशन है वो किस तरीके थी, उसकी अगर हम बात करें तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा कि जो बेसिकली हमारे जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं इनकी यहाँ पे जो कंडीशन है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी, इनकी जो लाइफ स्टाइल आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। इसके साथ हमारा इंडिया का हैंडीक्राफ्ट का जो यहाँ पे ट्रेड होता है वो यहाँ पे डिक्लाइन नहीं होता है। जो गोल्ड के ऊपर में जो सिल्वर का मेटलर्जिकल जो वर्क था इस समय में वो फलीभूत होता है। इन फ्यूडल लॉर्ड्स के द्वारा जो गोल्ड है वो काफ़ी ज़्यादा पहना जाने लगा। फ्यूडल लॉर्ड्स होने की वजह से ये अपने आप को किंग की तरह प्रेजेंट करते थे, पब्लिक के अंदर में राजा की तरह दिखने की कोशिश करते थे। इसके अलावा आप देखिए कि इन लोगों के द्वारा अपने जो हैंड है, इनकी जो चारों उंगलियां हैं इनके अंदर में गोल्ड की यहाँ पे जो प्रीशियस ऑर्नामेंट्स हैं वो ये पहन पहना करते थे। इवन इनके क्लोथ की अगर हम बात करें जो बाहर से ये इंपोर्ट करके लाया करते थे, जिसमें हम बात करें कि जो सिल्क टेक्सटाइल है उसको यूज किया जाता था इनके क्लोथ्स के अंदर में। तो ये सब हमको देखने को मिलता है कि जो कंडीशन है पीपल्स की, जो एरिस्टोक्रेट, जो एरिस्टोक्रेसी है उस समय में जो वहाँ पे राजशाही है उसकी जो लोगों की जो कंडीशन है वो काफ़ी अच्छी हमको देखने को मिलती है। जिसके अंदर अगर हम बात करें स्टूडेंट्स यहाँ पे इन लोगों के जो घर हैं वो 4 से 5 स्टोर के हुआ करते थे, 4 से 5 मंजिला हुआ करते थे, लेवल के बने होते थे। क्लोथ यहाँ पे ये लोग काफ़ी इंपोर्ट करके पहना करते थे, जिसमें चाइनीज़ सिल्क है, गोल्ड एंड सिल्वर के ऑर्नामेंट्स हैं, ये सब हमको देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें उसी समय में जो इंडिया की जो एग्रीकल्चर की जो कंडीशन थी वो तो काफ़ी अच्छी थी। आप देखिए एग्रीरियन इकोनॉमी थी, कंप्लीटली रेवेन्यू के लिए हम एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड हुआ करते थे। एग्रीकल्चर से जो रेवेन्यू है वन बाई सिक्स पार्ट है उसको लिया जाता था। तो इस वजह से एग्रीकल्चर वहाँ पे फ्लोरिशिंग इंडिया के अंदर दो रीजन से थी। एक तो मिट्टी काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल थी, इसके बाद में इसके बारे में जो अरब से जो ट्रैवलर्स आए हैं उन्होंने भी लिखा था। और इसके अलावा आप देखिए कि नदियाँ बहुत ज़्यादा थी, जिस वजह से वाटर की जो अवेलेबिलिटी है वो हमको देखने को मिलती है।
वाटर की अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी थी, पानी काफ़ी अच्छे से मिलता था। दूसरा जो सोइल है वो फर्टाइल थी, इस वजह से वहाँ पे जो फार्मर्स हैं, फार्मिंग का जो एग्रीकल्चर का प्रैक्टिस है वो यहाँ पे फ्लोरिशिंग होगा, एग्रीकल्चर सरप्लस यहाँ पे रहेगा, प्रोड्यूस यहाँ पे काफ़ी अच्छा होगा। फिर लेटर फेज में हमको देखने को मिलता है कि एग्रीकल्चर का जो इम्प्रूवमेंट है, जो कंडीशन को इम्प्रूव करने की कोशिश नहीं की गई, और कोशिश ना करने की वजह से जो फर्टिलिटी है, जो यहाँ पे प्रोस्पेरिटी है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, वो यहाँ पे डिक्लाइन होती है, वो हमको मेडिवल इंडिया के अंदर देखने को मिलता है। स्टूडेंट्स, हैंडीक्राफ्ट है, ये सब जो चीज़ें हैं, टेक्सटाइल है, गोल्ड में वर्क है, सिल्वर का वर्क है, मेटलर्जिकल वर्क है, इन सब सेक्टर से रिलेटेड, तो यहाँ पे जो बेसिकली हैंडीक्राफ्ट सेक्टर के अंदर जो डिक्लाइन है वो नहीं देखने को मिलता है हम लोगों को। इस समय में हैंडीक्राफ्ट हमारा इंडिया का सही था। अगर हम बात करें जो ये जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, इन्होंने जो अच्छे अच्छे कपड़े पहनने लगे, अच्छे इनके घर हुआ करते थे, इवन जो मर्चेंट हैं, बिग मर्चेंट्स हैं, उनके भी जो हाउस होल्ड हैं वो आपको काफ़ी बड़े दिखाई देने लगते थे इस समय में, क्योंकि जो सेंट्रल अथॉरिटी है वो कमज़ोर है और यहाँ पे ये लोग हैं जिनके अंदर में किसी के पास में इकोनॉमिकल पावर है, किसी के पास में एडमिनिस्ट्रेशन की पावर है, फ्यूडल लॉर्ड्स के पास में वहाँ पे रेवेन्यू कलेक्शन की पावर है, तो इस वजह से ये लोग यहाँ अपने आप को जो किंग के रूप में रिप्रेजेंट करते थे। तो यहाँ पे जो मर्चेंट्स हैं उनके भी आपको हाउस होल्ड हैं वो काफ़ी बड़ी, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स आपको दिखाई देंगी। इवन द एलिफेंट भी रखा करते थे, हॉर्स भी हुआ करता था। चालुक्य ने एक एम्पायर के समय में एक मिलीनियर है, उसके बारे में यहाँ बताया गया है। वस्तुपाल एंड द जो तेजपाल हैं उनके बारे में जो गुजरात के मिनिस्टर हुआ करते थे, रिचेस्ट वहाँ पे मर्चेंट्स भी हुआ करते थे अपने समय के, तो उनके बारे में बताया गया है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं ये बेसिकली अपने आप को किंग के रूप में रिप्रेजेंट करने की वजह से जो इनके जो टाइटल्स होते हैं उनको ये बिग टाइटल्स के रूप में रिप्रेजेंट किया करते थे। जैसे आप देखिए कि सा, सामंत इनका बेसिकली टाइटल हुआ करता था फ्यूडल लॉर्ड्स का, तो ये अपने आप को रिप्रेजेंट करने के लिए महासामंत धापति इस तरीके से जो बड़े बड़े टाइटल्स हैं वो अज्यूम किया करते थे, जिससे जो Society में अपना इमेज है उसको ये मेक ओवर कर सके, इमेज को यहाँ पे बना सकें, दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट कर सकें और बड़े-बड़े टाइटल्स अज्यूम करना, उस तरीके से जो किंग की तरह जो यहाँ पे इनकी जो ड्रेस ड्रेसिंग सिस्टम होता था उसकी तरह से वो यहाँ पे किंग की तरह ड्रेस पहना करते थे। तो इस तरीके की कुछ कंडीशंस थी यहाँ पे जो पीपल्स की। बट हमको देखने को मिलता है कि यहाँ पे एक तरीके से आपको देखने को मिलता है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव क्लास है, जो यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, उनकी यहाँ पे हाउसेज काफ़ी बड़े हैं, उनकी यहाँ पे रहने की जो लग्जरी लाइफ है उसके बारे में हमको देखने को मिलता है। बट अगर हम सेकंड कंपेयर करें, ऐसे भी कुछ पुअर लोग थे जिनको यहाँ पे एनफ जो फूड है वो अवेलेबल नहीं था, खाने के लिए जो एनफ फूड होना चाहिए वह अवेलेबल नहीं था। एक जो ट्वेल्थ सेंचुरी के समय एक किताब है जो कश्मीर के ऊपर लिखी गई है, राजतरंगिणी। राजतरंगिणी जो किताब है कल्हण के द्वारा लिखी गई है।
कश्मीर की हिस्ट्री से रिलेटेड ये बुक है, आपको बुक्स के बारे में पता होना चाहिए। तो उस बुक के अंदर बताया गया है कि कैसे वहाँ पे जो बेसिकली कश्मीर के अंदर इनइक्वलिटी थी, जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो क्लास है, एरिस्टोक्रेसी जो क्लास है, उसको बारे में देखने को मिलता है कि कैसे वो वाइन पिया करते थे, परफ्यूम का यूज किया करते थे। और उसके अलावा दूसरी ऐसी यहाँ पे एक कम्युनिटी है जो कॉमन पीपल हैं, वो यहाँ पे राइस और वहाँ पे जो वाइल्ड जो वेजिटेबल है उसको यूज़ करके वो खाया करते थे। तो उसके बारे में जो यहाँ पे लिविंग कंडीशन के बीच में जो इनइक्वलिटी है उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, वहाँ पे जो धर्मशास्त्र हुआ करते थे उसके जो कमेंटेटर्स हैं वो बताते हैं कि यहाँ पे जो रेट ऑफ रिवेन्यू है वो कंटिन्यू इंक्रीज हो रहा है। अब आप देखिए कि feudalism आया है, सेंट्रल अथॉरिटी कमज़ोर हुई है। सेंट्रल अथॉरिटी के कमज़ोर होने की वजह से, feudalism के इंक्रीज होने की वजह से हमको देखने को मिलेगा कि इन फ्यूडल लॉर्ड्स को अपने आप को जो कॉमन पीपल है उनके बीच में अपने आप को एक किंग के रूप में रिप्रेजेंट करना है, एक राजा के रूप में दिखाना है। तो इनका जो यहाँ पे एक्सपेंडिचर है, जो खर्चा है वो इंक्रीज होगा। इसकी वजह से यहाँ और कम्प्लीटली जो स्टेट है वहाँ पे जो प्रिंस है, जो बेसिकली एक जो राज्य है वो डिपेंड किस पे है, डिपेंड है एग्रीकल्चर के ऊपर में, क्योंकि एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी हुआ करती थी। एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड होने की वजह से यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा जो रेट ऑफ रिवेन्यू है वो पीएजेंट्स का यहाँ पे जो डिमांड है वो कंटिन्यू यहाँ पे इंक्रीज होगी। वन सिक्स्थ प्रोड्यूस तो यहाँ पे रेगुलर प्रोड्यूस से लिया जाएगा। इसके अलावा कुछ एडिशनल डिमांड है, जैसे ग्रेजिंग की डिमांड का यहाँ पे टैक्स लिया जाएगा। जो तालाब हैं गाँव के अंदर, जो तालाब बने हुए हैं, पौंड बने हुए हैं, उनके ऊपर अलग से टैक्स लिया जाएगा गांव से, जो पंचायत से। तो ये हमको देखने को मिलता है। पीजेंट्स को एक्स्ट्रा जो टैक्स है, लैंड रेवेन्यू के अलावा जो एक्स्ट्रा टैक्स है वो पे करना होता था। तो यहाँ पे जो डिमांड है उसके बारे में देखने को मिलता है। इवन पीजेंट्स के पास में फोर्स लेबर के रूप में जो विस्ती है, विस्ती जिसको क्या बोला जाता है, फोर्स लेबर के रूप में जिसको जाना जाता है विस्ती। कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो विस्ती वर्ड है वो यूज किया जाता था मेडिवल इंडिया में, वो किस चीज़ से रिलेटेड था, तो फोर्स्ड लेबर से रिलेटेड है विस्ती। जो बेगार है उसकी प्रैक्टिस करवाया करते थे पीजेंट लोग, उनके पास में फोर्स लेबर से रिलेटेड लोग हुआ करते थे। फ्यूडल चीफ यहाँ पे रियलाइज करते हैं money on every, on every opportunity. Even जो लेटर फेज में कुछ फ्यूडल लॉर्ड्स बने हैं जिसमें राजपूत चीफ हैं, वो सभी ऐसी कोई ना कोई कारण है। जैसे उनको देखिए कि अगर कोई जानवर जिंदा है तो उसके ऊपर भी वो टैक्स लेते थे, अगर वो जानवर की डेथ हो गई, उस एनिमल की डेथ हुई है, तो वहाँ पे भी वो टैक्स कलेक्ट करेंगे। तो ये सब हमको देखने को मिलता है कि जो टैक्स कलेक्शन की अगर कोई भी अपॉर्चुनिटी है उसको ये छोड़ नहीं छोड़ना चाहते थे। वहाँ पे वो उनको मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी को गेन करना चाहते थे जिससे यहाँ पे मैक्सिमम इनका टैक्स कलेक्शन हो सके।
यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि कुछ फ्यूडल चीफ हैं, उनकी यहाँ पे इस तरीके की पॉलिसी की वजह से कुछ गांव हमको डीपॉपुलेटेड होते हुए दिखाई दिए। डीपॉपुलेटेड मीन्स द गांव के लोग माइग्रेट कर गए दूसरे एरिया के लिए। तो यहाँ पे जो डीपॉपुलेशन है वो भी आपको दिखाई देगा फ्यूडल लॉर्ड्स की इन पॉलिसी की वजह से, एक्स्ट्रा डिमांड ऑफ रेवेन्यू की वजह से। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें जो ग्रोथ हुआ फ्यूडल Society का वो इंक्रीज किया, कॉमन मैन है उनके ऊपर में एक बर्डन के रूप में ये इंक्रीज हुआ है। बर्डन के रूप में किस तरीके से इंक्रीज हुआ है, कॉमन मैन किसके ऊपर डिपेंड है, एग्रीकल्चर के ऊपर। और एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड होने की वजह से इन लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है कि किस तरीके से जो रेवेन्यू कलेक्शन के जो एडिशनल डिमांड है वो यहाँ पे इंक्रीज होती है। और एडिशनल डिमांड होने की वजह से जो कॉमन पीपल है उनको हाईली यहाँ पे सफ़र करना पड़ा, उनको हाईली यहाँ पे जो टैक्स कलेक्शन है, टैक्स का जो रेवेन्यू है वो इनको देना पड़ा। स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर हम बात करें Society में कास्ट सिस्टम में, तो हमको देखने को मिलता है स्टूडेंट्स कास्ट सिस्टम यहाँ पे डोमिनेंट हुआ करता था। कास्ट सिस्टम के अकॉर्डिंग ही Society यहाँ पे डिवाइडेड थी, जिसके अंदर अगर हम बेसिकली बात करें जो वर्णा सिस्टम है, वर्णा सिस्टम का डोमिनेशन आपको हाईली देखने को मिलेगा। कास्ट सिस्टम तो फिर भी यहाँ पे काफ़ी कमज़ोर था, बट वर्ण सिस्टम है कि कौन क्षत्रिय है, कौन ब्राह्मण है, कौन यहाँ पे शूद्र है, इस तरीके से जो Society है वो चार वर्णों के रूप में डिवाइड थी। इन्हीं चार वर्णों के बीच में जो आपसी जो यहाँ पे शादियाँ हैं वो भी यहाँ पे प्रोहिबिटेड होती थी। स्पेशल अगर हम बात करें जो अनटचेबल सेक्शंस हैं उन सभी लोगों से जो शादियाँ हैं वो अलाउ नहीं होती थी। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमको देखने को मिलता है the disabilities forms which the lower caste suffer increase during this period. यहाँ पे जो लोअर कास्ट का जो सफरिंग है, जो वैसे बेसिकली स्टूडेंट्स कोई भी कास्ट यहाँ पे लोअर नहीं होती है, सभी कास्ट इक्वल होती हैं, सभी कम्युनिटीज इक्वल होती हैं। किसी को अगर एक्स्ट्रा जो अपॉर्चुनिटी है वो मिली हैं तो उन्होंने डोमिनेट किया है, उन्होंने रूल किया है। कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अगर उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली तो उन्होंने नहीं रूल किया। इसी वजह से जो रिजर्वेशन सिस्टम है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इनेक्ट किया गया कि जिन लोगों को प्रॉपर वे में रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला उन लोगों को मेन स्ट्रीम के अंदर लाया जाए, इस वजह से रिजर्वेशन भी लाया गया था। तो स्टूडेंट्स ऐसे कुछ लोग जिनको Society में प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं था उन लोगों का जो यहाँ पे सफरिंग है, जो उस सेक्शन से जो लोग ब्लॉक बिलोंग किया करते थे, उनका यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि उनका जो सफरिंग है वो यहाँ पे इंक्रीज हुआ और भी ज़्यादा इंक्रीज हुआ होता है यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे स्मृति के जो राइटर्स हैं वो बताते हैं कि यहाँ पे जो ब्राह्मण्स हैं उसको किस तरीके से जो एक्स्ट्रा प्रिविलेज हुआ करते थे उन सब के बारे में बताया गया है। मीन्स यहाँ पे ओवरऑल बताया गया है कि Society के अंदर जो डिवाइड है वो हमको देखने को मिलता है। Society यहाँ पे हाईली डिवाइडेड थी वर्ण सिस्टम के अंदर में और कास्ट सिस्टम के अंदर। Most of the workers as well as the tribal such as the Bhils were classified at the untouchable. जो भील कम्युनिटी है जिनके बारे में हमने मानगढ़ जो धाम हुआ उसके बारे में अभी रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया है।
तो भील कम्युनिटी वो कम्युनिटी है, इंडिया की लार्जेस्ट ट्राइबल कम्युनिटी है, जो ये काफ़ी वॉरियर पर्सनैलिटी से बिलोंग किया करते हैं। ये लोग बेसिकली भील कम्युनिटी के लोग बाण जो होता है, धनुष और बाण जो होते हैं, उनको चलाने में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं। आप देखिए जो एकलव्य था महाभारत के समय में, एकलव्य नाम का आपने एक कैरेक्टर है उसके बारे में सुना होगा। तो एकलव्य से बेसिकली ये अपने आप को एसोसिएटेड मानते हैं। तो भील कम्युनिटी के लोग हैं, इनको इस समय में अनटचेबल है वो डिक्लेयर कर दिया गया। इसी समय में हमको देखने को मिलता है जो राजपूत सेक्शन है, जो राजपूत कम्युनिटी है, उसके ओरिजिन के बारे में अलग-अलग स्कॉलर्स के द्वारा अलग-अलग तरीके की थ्योरी बताई गई है। कुछ स्कॉलर्स के द्वारा यहाँ पे बताया गया है कि जो ऋषि हैं उनके यहाँ पे जो सेज हैं, जो ऋषि सेंट्स हैं, उनको यहाँ पे प्रोटेक्ट करने के लिए ऋषि वशिष्ठ के द्वारा माउंट आबू के अंदर, माउंट आबू राजस्थान के अंदर यहाँ पे एक यज्ञ किया गया, एक यज्ञ किया गया जिसके अंदर तपस्या की गई और वहाँ पे इनका ओरिजिनेशन होता है। इसके अलावा बहुत सारे जो थ्योरीज हैं वो बताती हैं कि इनका ओरिजिनल इंडिया के अंदर ही था, बाहर से जो लोग आए उनके साथ में ये हर्ष के समय में जो हून्स आए उन सब के सेटल्स के साथ में इनका डेवलपमेंट हुआ। तो अलग-अलग थ्योरीज हैं जिसके अंदर राजपूत के डेवलपमेंट की यहाँ पे कहानी हमको पता लगती है। राजपूत के जो डिफरेंट डिफरेंट क्लैंस हैं जिसमें प्रतिहार है, परमार है, चौहान हैं, सोलंकी हैं, इन सब की जो लोकेशन है उसके बारे में भी हमने देखा है कि प्रतिहार कहाँ पे रूल करते थे, सोलंकी गुजरात के अंदर रूल किया करते थे, परमार बेसिकली हमको जो सदर्न एमपी है उसके अंदर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा चंदेला हैं जो आपको ग्वालियर के आसपास का जो रीजन है उसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके के आपको बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट क्लैंस हैं राजपूत कम्युनिटी के, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे बताया गया है वर्ण साइकिल जो बेसिकली यहाँ पे मोर डोमिनेंट थी। पीपल्स यहाँ पे अपने जो वर्क है बेसिकली ब्राह्मण है, उनका वर्क क्या हुआ करता था कि लोगों को teaching करना या उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे कुछ राइटिंग से रिलेटेड उनका वर्क हुआ करता था। रिलीजियस वर्शिप इस तरीके की जो चीज़ थी वो उनके द्वारा परफॉर्म की जाती थी। क्षत्रिय पीपल जिनको डिफेंड करना था, इस तरीके से यहाँ पे जो Society है उसमें वर्ण सिस्टम के ऊपर में सेक्शनली डिवाइड था। यहाँ पे आपको एक डिफरेंट कास्ट है, डिफरेंट जो कम्युनिटी है, कायस्थ, कायस्थ कम्युनिटी का जो भी मेंशन है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। इस समय में पहली बार जो कायस्थ कम्युनिटी है उसका यूज किया जाता है और बाद में ये आपको कंटिन्यू यूज आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे हमको देखने को मिलता है Society और रिलीजन यहाँ पे मोर और मोर कॉम्प्लेक्स बनता जाता है इस समय में, जब यहाँ पे feudalism का इंक्रीज होता है तो Society और यहाँ पे जो रिलीजन है वो और भी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बनता है। इसी वजह से आपको लेटर फेज में यहाँ देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स कि किस तरीके से लेटर फेज के अंदर जो भासवना है, भासवना के द्वारा जो लिंगायत कम्युनिटी है उसको चलाया गया।
लिंगायत कम्युनिटी को स्टार्ट किया गया, एक नए नए धर्म की स्थापना होती है। भक्ति जो मूवमेंट है उसका रिवाइवल हमको देखने को मिलता है। आप देखिए कि 14 एंड 1500 के आसपास आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे भक्ति मूवमेंट के जो लीडर्स हैं वो वहाँ पे इमर्ज होते हैं, जिसमें आप देखिए बाबा गुरु नानक की बात करें, शंकरादेव की बात करें, ऐसे बहुत सारे जो लीडर्स हैं वो इमर्ज होते हैं। भक्ति मूवमेंट, सूफी मूवमेंट भी आता है, क्योंकि जो 1192 के समय में बैटल ऑफ तराइन के बाद में जिस तरीके से यहाँ पे जो बाहर से लोग आते हैं, सेंट्रल एशिया से जो बिलोंग करते हैं, और उनके आने के साथ ही यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि मुस्लिम जो इन्वेडर्स हैं वो यहाँ इंडिया में सेटल होते हैं। यहाँ पे सेटल होने के साथ यहाँ पे सूफीज़म का जो इन्वेंशन है वो भी हमको देखने को मिलता है। तो ये सब कुछ हमको वहाँ पे इस समय में जो कंडीशन है लोगों की, जो Society के अंदर जो रिलीजन है, जो अगर कास्ट सिस्टम है, जो वर्ण सिस्टम है, वो और भी कॉम्प्लेक्स होता हुआ हमको दिखाई देगा। कुछ ऐसे लोग हैं जिनको यहाँ पे अनटचेबल डिक्लेयर कर दिया गया, जो बेसिकली यहाँ पे जो मैरिज हैं बिटवीन द वर्ण सिस्टम वो भी अलाउ नहीं थी। लोअर सेक्शन हायर सेक्शन इस तरीके से जो डिवाइड था Society के अंदर में। अगर हम बात करें महिलाओं की स्थिति की, कंडीशंस ऑफ द वुमेन की कैसी कंडीशन हुआ करती थी, तो स्टूडेंट्स हमने पहले भी देखा जो कंडीशन है वुमेन की यहाँ पे कंटिन्यू इन्फीरियर होती है। इवन हस्बैंड को यहाँ पे राइट होता है कि हस्बैंड अपनी वाइफ को यहाँ पे बीट भी कर सकता है, उसको मार भी सकता है। तो इस तरीके की वहाँ पे जो Society में इस तरीके का लो था, इस तरीके के जो राइट्स थे वो उस समय में रूल किया करते थे। स्टूडेंट्स यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि यहाँ पे वुमेन को डिस्ट्रस्ट किया जाता था, वुमेन को यहाँ पे ट्रस्ट नहीं किया जाता था, ऐसा माना जाता था womens are the disloyal by the nature. तो वहाँ उनको यहाँ पे आइसोलेटेड वे में रखा जाता था। उनका अगर मेल मेंबर से अगर हम बात करें कि उनका कॉन्टैक्ट अगर हुआ करता था किसी भी अगर वुमेन का, तो वो हमको देखने को मिलता है कि वो अपने हस्बैंड के साथ में, या अगर हम बात करें अपने फादर एंड ब्रदर, ये ही सिर्फ मेल मेंबर हैं जिनके साथ में उनका जो कॉन्टैक्ट है वो यहाँ पे आपको दिखाई देता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें यहाँ पे वुमेन है, वुमेन की जो पोजीशन है, जो कंडीशन है वो कंटिन्यू यहाँ पे डिक्लाइन होती है। उनको एजुकेशन सिस्टम में जो वेदा है उसको स्टडी करने से रिलेटेड राइट नहीं होती हैं। वुमेन की वो जो मैरिज की एज है वो भी यहाँ पे आपको डिक्लाइन करती हुई दिखाई देगी। वुमेन की अगर मैरिज की एज यहाँ डिक्लाइन होगी तो उनका जो एजुकेशन का जो स्टेटस है वो और भी यहाँ पे डिक्लाइन होगा। तो एजुकेशन का जो पुअर स्टेट है वुमेन का यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि कुछ ऐसे जो, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, कुछ ऐसे जो कम्युनिटी हैं, जैसे मान लीजिए पोटर्स जो बेसिकली जिनका काम है जो बर्तन बनाना, तो ऐसी कम्युनिटीज़ हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिनके अंदर में जो वुमेन हैं उनको बेसिकली वहाँ पे उनकी जो डॉटर्स हैं, जो वुमेन हैं, उनके अंदर आपको स्किल देखने को मिलेगा कि लाइक द पेंटिंग, पेंटिंग बनाना एक स्किल है। लाइक अगर हम बात करें कि जो मटका बनाना है, जो यहाँ पे बेसिकली जो ग्रेनरी के कलेक्शन के लिए या डिफरेंट डिफरेंट वर्क के लिए जिसको यूज किया जाता है, तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो स्किल आपको कुछ लोगों के अंदर देखने को मिलेगी जो उनके वर्क से रिलेटेड स्किल है, जो वुमेन्स के अंदर भी आपको देखने के मिलेगी। अदरवाइज जो वुमेन की कंडीशन है वो डिक्लाइन होती है एजुकेशन में, एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर में, मैरिज की एज के अंदर में। यहाँ पे कंटिन्यूटी, कंटिन्यू वे में जो वुमेन की कंडीशन है वो डिक्लाइन होती है। रीमैरिज को यहाँ पे अलाउ किया गया है। वुमेन की रीमैरिज बहुत ही कम कंडीशंस हैं जिनके अंदर में वुमेन की रीमैरिज अलाउ की गई है। इसी समय में हमको देखने को मिलता है कि वुमेन को कंटिन्यू आइसोलेटेड रखा गया, क्योंकि वहाँ पे वुमेन को ट्रस्ट नहीं किया जाता था। ट्रस्ट ना करने की वजह से यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा कि वुमेन का जो कॉन्टैक्ट है बाहर की दुनिया से काफ़ी कम देखने को मिलेगा। They are completely isolated. इसके अलावा फ्यूडल Society का अगर यहाँ पे इंक्रीज हुआ है तो वहाँ पे इसके कुछ पॉजिटिव भी है। पॉजिटिव ये हैं कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी की जो राइट्स हैं वो यहाँ पे इंक्रीज हुए हैं। तो वुमेन का यहाँ पे जो प्रॉपर्टी राइट है वो यहाँ पे लिटिल बिट उनको मिलने लगा। लिटिल बिट उनको यहाँ पे कुछ राइट्स थे, जैसे हस्बैंड की ड्यूटी है वुमेन को मेंटेनेंस के लिए मनी देना, उनको बेसिकली उनके कुछ, उनके लिए कुछ पैसे हैं वो उनको देने हैं, ये वो हस्बैंड की यहाँ ड्यूटी ही थी, ऐसा कुछ बताया गया है। बट यहाँ पे आपको जो सती की प्रैक्टिस है, जो इनह्यूमन प्रैक्टिस है, वो आपको देखने को मिलेगी कि सती की प्रैक्टिस वहाँ पे कंटिन्यू परफॉर्म की जाएगी। एक अरब ट्रैवलर हैं सुलेमान, उन्होंने अपनी राइटिंग के अंदर बताया है कि कैसे यहाँ पे जो किंग की जो वाइफ हैं अपने आप को, जो किंग की जब डेथ हो जाती है तो उनके साथ वो अपनी चिता के अंदर अपने आप को जला लेती हैं। तो सती की जो राइट है वो यहाँ पे कंटिन्यू इंक्रीज होती है। और लेटर फेज में आप देखिए अलाउद्दीन खिलजी के समय में जो रानी पद्मावती हैं उन्होंने जो जौहर किया था, उन्होंने जिस तरीके से जो सती है उसको परफॉर्म किया था, तो वो सब हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो स्टूडेंट्स ये सब कुछ जो वुमेन की कंडीशन से रिलेटेड कुछ बातें थी कि किस तरीके से कंडीशन है वो डिक्लाइन हो रही थी वहाँ पे। ना पढ़ने का आज़ादी है, ना शादी की आज़ादी है, ना उनको कोई स्किल है, मैरिज की एज है वो भी रिड्यूस कर दी गई है। हमको कास्ट सिस्टम का देखने को मिला, काफ़ी रिजिड थी, conditions day by day decline ही होती दिखाई देती हैं। राजपूत का ओरिजिन देखने को मिलता है, उनके डिफरेंट डिफरेंट क्लैंस हैं जो Society में आते हैं। अगर हम फार्मर्स के ऊपर कम्प्लीटली डिपेंड थी Society, जिसके अंदर वस्ती उनको एक पावर थी, फोर्स लेबर वो यूज किया करते थे अपने काम के लिए। बट यहाँ पे रेवेन्यू कलेक्शन कंटिन्यू इंक्रीज होता है फार्मर्स से। फार्मर्स का जो फर्टाइल लैंड है, वाटर की अवेलेबिलिटी है, प्रोस्पेरिटी अच्छी है, बट यहाँ पे जो feudalism का यहाँ पे जो डिमांड है वो इंक्रीज होने की वजह से हमको देखने को मिलता है।
कि उनकी यहाँ पे जो रिवेन्यू पे करने की जो कैपेसिटी की वजह से उनकी जो प्रॉस्पेरिटी है वो डिक्लाइन होने लगती है। जो को यहाँ पे जो नए नए फ्यूडल्स आए हैं अपने आप को एक राजा प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, बड़ा बड़ा अपना नाम लिखाते हैं, बड़े बड़े घर बनाते हैं, ज़्यादा सर्वेंट्स रखते हैं, वैसे ही ड्रेस पहनते हैं। इसकी वजह से जो यहाँ पे जो विलेज लाइफ है वो हमको डीपॉपुलेटेड होती हुई दिखाई देगी। जो यहाँ पे इस तरीके से जो टैक्सेशन यूज किए जाते हैं उनके द्वारा, क्योंकि उनका जो खुद के जो खर्चे हैं उसके लिए हायर टैक्स कलेक्शन करना काफ़ी ज़्यादा उनके लिए इम्पोर्टेंट है। और फ्यूडल्स की जो कंडीशन है वो क्यों इंक्रीज होती है उसके बारे में हमने देखा कि सेंट्रल अथॉरिटी जब भी कमज़ोर होती है, जब भी यहाँ पे कोई सेंट्रल हायर जो कंट्रोल वाली डायनेस्टी है वो नहीं आएगी, उस समय में हमको देखने को मिलेगा कि जो यहाँ पे feudalism है वो इंक्रीज होगा। वो हमने मौर्याज के बाद में भी देखा है, गुप्ताज के लेटर फेज में भी हमने देखा है कि किस तरीके से जो feudalism है वो इंक्रीज हुआ। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हमने इन कंडीशंस के बारे में देखा। नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे रीड करेंगे कि किस तरीके से उस समय में Society अलग आती है, राजपूत किंगडम्स किस तरीके से डेवलप हुए, उन सब के बारे में हम आने वाले चैप्टर में देखेंगे। तो आप इनको रिवाइज कीजिए, रीड कीजिए। Thank you students, thank you very much.